खोटा सिक्का जो समझते थे मुझे, मैं उनका ध्यान तोड़ आया हूँ। ज़िंदगी की राहों में सफ़र था लंबा मेरा, इसीलिए मैं अपने कदमों के निशान छोड़ आया हूँ। हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ अभिषेक और आपका स्वागत करता हूँ helping abhi चैनल पे।
आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक यूनिक इंटरनेशनल पेमेंट प्लेटफॉर्म जो है PingPong payments.
PingPong complete online payment solution, trustable, legit and very very fast processing withdrawal method. आपने बहुत सारे मेथड यूज़ किए होंगे। अगर आप फ्रीलांसर हैं तो ये वीडियो आप ध्यान से देखें, कंप्लीट वीडियो देखें जो मैं बताने जा रहा हूँ। मैं आपको डेस्कटॉप पर भी बताऊंगा।
आज की जो वीडियो है वो PingPong पेमेंट्स के ऊपर है। PingPong हेल्प करता है आपके इंटरनेशनल पेमेंट रिसीव करने के लिए जो डायरेक्टली आपके इंडियन लोकल बैंक में डिपॉजिट हो जाती है।
जैसे हम लोग पेपल यूज़ करते हैं, पेनीर यूज़ करते हैं, debit direct bank transfer use करते हैं, उसी तरह PingPong है। और ट्रस्ट माय वर्ड्स, बहुत ही ज़बरदस्त है ये विड्रॉल। और जो भी अगर जैसे कि आप फ्रीलांसर हैं तो Fiverr हो, UPWORK हो, गुरु हो, 99 डिज़ाइन हो, पीपल पर आवर हो, ऐसे साइट्स पे आप अगर freelancing कर रहे हैं तो आप PingPong पे बिल्कुल अपना अकाउंट बना ले। बहुत फास्ट है, तुरंत बन जाता है, केवाईसी तुरंत होता है। बहुत ही आसान तरीके से आप यहाँ पर अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। नॉमिनल चार्ज है, वन परसेंट ट्रांजेक्शन फ़ी है, no annual fees, no annual maintenance, कुछ भी नहीं लगेगा आपको, ठीक है, नो हिडन चार्जेस। और सबसे इंपॉर्टेंट है F I R C, foreign inward remittance certificate, यानी कि जब आपका पैसा बाहर से आता है तो एफ I R C जो है वो आपको भेजी जाती है। तो अगर आप पेपल वगैरह यूज़ करते हैं तो वो आपका 300 चार्जेस करता है, लेकिन अगर PingPong को अगर आप लोग यूज़ करते हैं तो कोई यहाँ चार्जेस नहीं लगता है। और जितनी भी ट्रांजेक्शन होगी सारी की कॉपी आपको ईमेल पे भेज दी जाएगी, एफ I R C की कॉपी भेज दी जाएगी, जिसमें कि ट्रांजेक्शन फ़ी होता है उस डेट में। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि जैसे कि आप जिस डेट में आप ट्रांजेक्शन करते हैं तो जब आपका आईएनआर में आता है, इंडियन रुपी में कन्वर्ट होके आता है, कोई भी अगर यूएसडी वगैरह यूरो वगैरह से कन्वर्ट होके आता है, तो उस डेट पे अगर आप कन्वर्सन रेट देखेंगे तो वो आपको कम मिलता है अगर आप दूसरे का यूज़ करेंगे। और जैसे मैं PingPong का यूज़ कर रहा हूँ तो मुझे कन्वर्सन रेट बहुत हाई मिलता है उस दिन का। तो यहाँ पर अगर मान लीजिए अगर 100, 200, 400 डॉलर जो ड्रॉ कर रहे हैं तो उनको बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि अगर मान लीजिए अगर सपोज that अगर एक डॉलर की वैल्यू अभी अगर 73 है, वो आपको अगर 71 दे रहे हैं तो बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। एंड PingPong जो है वो सेम डेट पे आपको हाई कन्वर्सन रेट देगी, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। वन परसेंट ट्रांजेक्शन फ़ी है, बहुत फास्ट प्रोसेसिंग है। जैसे आप विड्रॉ करते हैं, जैसे आपका PingPong अकाउंट में आता है तो ऑटोमेटिकली विड्रॉ हो जाता है, आपको वहाँ से विड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो प्लीज़ कंप्लीट वीडियो देखिए, this is one of the best payment method जो है। और अगर E-commerce site पे अगर अमेजन वगैरह पर भी आप सेलर वगैरह हैं तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। तो एज ए फ्रीलांसर और एज ए सेलर भी आप अगर हैं तो यहाँ पर अकाउंट क्रिएट कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है एंड uh, बस पेमेंट फटाफट लीजिए।
अब मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे PingPong अकाउंट को आप पीपल पर आवर में ऐड कर सकते हैं, जो ACH बैंक के द्वारा हम लोग ऐड करते हैं। तो चलिए देखिए, और यहाँ पर आपको क्लिक करना है राइट टॉप पे, राइट टॉप पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर पेमेंट्स में आ जाएंगे। जैसे ही पेमेंट्स में आते हैं तो आपको यहाँ पर पेमेंट सेटिंग्स है और इसे आप क्लिक कर दें। बिल्कुल मैं धीरे-धीरे बता रहा हूँ आप लोगों को ताकि कोई भी इशू ना हो, कोई दिक्कत। और ऊपर में जो विड्रॉवल अकाउंट है इस, इसको आप जैसे मैंने पहले ऐड करके रखा हुआ है तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर नीचे में आप देख सकते हैं ऐड न्यू अकाउंट, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप ऐड अ न्यू अकाउंट करते हैं तो आपके पास ऑप्शन आ जाता है पेपल, पेनीर, ACH बैंक और बैंक अकाउंट। मैं यहाँ पर ऐड करना चाहता हूँ PingPong, जो एक थर्ड पार्टी पेमेंट गेटवे है, आप इसे यहाँ से ऐड कर सकते हैं। USA का ऑलरेडी मेरे पास वेरीफाइड अकाउंट है, मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ।
एक बात ध्यान रखें, आपका जो pph अकाउंट नेम है वो PingPong के अकाउंट स्टेटमेंट में सेम होना चाहिए।
और ACH है, अकाउंट नेम में आपको अपना नाम डालना है। अगर PingPong पे आपने अकाउंट बनाया है तो ठीक है, नहीं तो ये भी मैं आपको बता दूंगा कैसे क्रिएट करना है। अकाउंट नेम और बेनिफिशरी नेम बिल्कुल सेम रहेगा जो आपने क्रिएट किया है। तो हमने account name, beneficiary name add कर दिया है। मुझे account number, routine number, account type और अकाउंट सब टाइप हमें यहाँ पर ऐड करना है। तो अकाउंट नंबर हम लोग ले लेते हैं, यहाँ से मैं कॉपी करता हूँ, पेस्ट करता हूँ। रूटीन नंबर, अकाउंट टाइप, तो ये इंडिविजुअल है मेरा, तो ये रखते हैं। और अकाउंट सब टाइप, यहाँ पर आप देख रहे हैं अकाउंट टाइप मेरा क्या है, चेकिंग, ठीक है, ये सब टाइप में आ गया हमारा।
तो यहाँ पे हमने चेकिंग डाल दिया और यहाँ पर हमें अपना एक अकाउंट जो हमने क्रिएट किया है वहाँ पर मुझे एक डॉक्यूमेंट चाहिए, वो वेलकम लेटर आता है यहाँ पर। यहाँ पर देख सकते हैं अप्लाई फॉर वेलकम लेटर जैसे आप डालेंगे तो आपका वेलकम लेटर आ जाएगा और उसी को फिर आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है। मेरा यहाँ पे अभिषेक कुमार PingPong करके है, ओके, मैं यहाँ पर अपलोड कर रहा हूँ और एक बार फिर से चेक कर लेते हैं account name, account beneficiary, account number, routine number, account type, account sub type, ये कर दिया। और यहाँ पर हमें ऐड कर देना है अकाउंट और ये जो है हमारे अकाउंट को सेव कर दिया गया है। और तो इस तरह से हमने अपना जो पेमेंट मेथड है वो ऐड कर दिया और शायद हो सकता है अप्रूव होने में आपका एक से दो दिन, तो डोंट वरी।
हेलो फ्रेंड्स, तो हम लोग आ चुके हैं पीपल पर आवर का डैशबोर्ड पे और आपको राइट टॉप पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद पेमेंट्स में जाना है और जैसे ही पेमेंट्स में आप जाते हैं तो मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर यूएसडी मेरा 19 डॉलर है और पाउंड में भी है, तो मैं यूएसडी से जो है वो ट्रांसफ़र करूँगा PingPong अकाउंट में। और यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है आपको विड्रॉ फंड्स, तो इस पर आपको क्लिक करना है। और जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको ऑप्शन आता है किससे आप करना चाहते हैं। तो यूएसडी pph का जो अकाउंट है मैं यहाँ से करूँगा और इसके बाद मुझे ऑप्शन आ जाएगा कि मुझे कितना करना है। तो मैं यहाँ फिफ्टीन डॉलर जो है वो विड्रॉ करूँगा और मैं किस पे करना चाहता हूँ तो ये मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, Abhishek Kumar no withdrawal fees. देखिए यहाँ पे देखिए PingPong का no withdrawal fees, okay. Request withdrawal पे मैं यहाँ पे डालता हूँ। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है people per hour team will process your request within the next 48 hours, please leave a couple of minutes for your PPH user account balance to be updated. ठीक है, तो ये आपका अपडेटेड यहाँ पे हो जाएगा थोड़ी देर में और जल्दी ही प्रोसेस हो जाएगा। और ये जो दिखाया जा रहा है यहाँ पर 48 आवर्स के अंदर में आपको PingPong अकाउंट में आ जाएगा और वहाँ से फिर ऑटोमेटिक विड्रॉ हो जाएगा। तो बहुत ही आसान है PingPong का अकाउंट बनाना। अगर आप लोग रिक्वेस्ट करेंगे तो फिर मैं आराम से आपको अकाउंट क्रिएट करके बता दूंगा कैसे करना है प्रोसेस वाइज।
और फाइनली हम लोग देख सकते हैं PingPong अकाउंट में जो हमारी ट्रांजैक्शन होकर के पीपीएस से आई है फिफ्टीन डॉलर क्रेडिट हुई है और इसके बाद डेबिट हुई है और ये हमारे बैंक में फाइनली आ चुका है। वन थाउजेंड प्लस अमाउंट आ चुका है जो कि अच्छा खासा रेट हमें मिला है। That's it.
Okay, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ जल्दी। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, जय हिंद।